मिस वर्ल 2017 मनुशी चिलर को कौन नहीं चानता अब पॉर्फिक्ट देसी गल जो लाखों इंडियन लड़कियों की इंस्पिरेशन है उनका लव फॉर इंडियन आउफिट से लेकर लव फॉर इंडियन फूड मनुशी चिलर खुद को एक ग्रीमर, फूचर डॉक्टर, मिस वर्ल और फिलेंट्रोफिस डिनोट करती है जिसने अचीव किया है इंटरनेशनल फेम और सकसेज गेन किया है इतनी कम उमर में पर दोस्तो अब शुरू करने से पहले हमारे चानल से लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चानल आसकाई गरू को सब्सक्राइब करना ना भूले ब्रेकफास्ट रिसेंटली मनुशी ने शेयर किया था कि अपना लव फॉर एग्स उनके इंस्टाग्राम स्टोरी पे जहाँ पर उन्होंने खुद के लिए पोस्ट एग प्रिपेर किया था अपने ब्रेकफास्ट में और सिर्फ एग्स ही नहीं उन्होंने अपना लव फॉर ओट्स और योगर्ट्स और फ्रेश फूर्ट्स भी दिखाया है अपने ओफिशल सोशल मीडिया अकाउंट पे वॉर्म वॉर्टर एज अ मेडिकल स्टुडेंट मनुशी को मालूम है कि डिसिप्लिन लाइफस्टाइल सिल्फ एक ग्लास ओफ बॉर्म वॉर्टर और लेमन से शुरू होती है पुद सोश इसके मुताबिक मनुशी चार से पांच लीटर आफ वॉर्टर पीती है पूरे दिन में अपनी बॉड़ी को हमेशा हाइडरेटेड रखने के लिए वो अपने पास हमेशा स्मूधी त्या फिर शेक्स हैंडी रखती है जो उनके एक फैंड ने पोस्ट किया था जहाँ मनुशी हैपिली मिल्कशेक एंजॉई कर रही थी इंडियन लंच जैसे कि मनुशी का लव फ़र इंडियन फूड उनके फूड चॉइजस से रिफ्लेक्ट होता है जिसमें इंक्लूड होता है रोटी, दाल, सलाट, कर्ड, ग्रीन वेजिस और एक स्मॉल सर्विंग चिकन की जिस से उनकी फिजिकल एनरजी इंटेक्ट में रहेगी दिन भर ये आपने सही सुना अपने बॉडी को इस पे रखने के लिए मनुशी उनका लास्ट मील बिफोर संसेट करती है जिसमें इंक्लूड होता है क्वीना सलाट, कुलाव, चिकन और कभी-कभी टोफू सलाट और सूप भी एक इंटर्व्यू में उनकी नूट्रिशनिस और डाइटिशिन ने ये मेंशन किया था कि मनुशी हमेशा से कंट्रोल इंतेक पर ज्यादा ध्यान देती है वो जो भी खाती है उसमें से क्योंकि कंट्रोल और शुगर इंतेक से प्रोसेस फूट तक सब खाकर भी अपने बॉड़ी को कैसे फिट और सेफ रखना मनुशी जानती है तो अगर आप भी मनुशी चिलर जैसे फिट रहना चाहते है तो उन्होंने दी हुई टिप्स को आप डेफिनिटली फॉलो कर सकते हैं अपने रूटीन में तो दोस्तों अगर इससे जुड़ी आपके पास और भी कुछ जानकारी है तो हमें कमेंट सेक्षिन में जरूर बताए और अगर आपको ये हमारा वीडियो पासंद आया होगा तो इसे लाइक, शेरें, कमेंट जरूर करें तो अगले वीडियो तक केले अलवेदा दोस्तों नहीं बादेगें